नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth First. काफ़ी सारे मेंबर्स के क्वेश्चंस रहते हैं कि सर आप जो सिलेक्ट करके मॉर्निंग में स्टॉक बताते हो कैसे एकदम से रॉकेट बन जाता है, उसको कैसे आप सिलेक्ट करते हो, तो उसकी स्ट्रैटेजी को मैंने पोस्ट किया है फ्री ऑफ कॉस्ट, सभी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। इस वीडियो को आप मिस मत करिएगा। इसके अलावा दोस्तों मैंने आज से, I am sure आप लोगों को पता ही है कि मैंने मॉर्निंग में three minute analysis post start करना शुरू कर दिया है। उसको आप you can't afford to miss that video. It's a very very important video which you can not afford to miss in the morning. इसलिए चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। प्लस, अ, कुछ एक्स्ट्रा सीखना चाहते हैं, consider joining as a member. Without wasting time will begin. तो भाई पहला क्वेश्चन है दिनेश का, सर आपकी डे टाइम की स्विंग पोजिशनल ट्रेडिंग की जो भी रिकमेंडेशंस होती हैं उसका नोटिफिकेशन टेलीग्राम पे दिया करिए please, so that we can check on YouTube. Very nice. In fact Dinesh ji का जो ये, अ, जो ये सजेशन है इसके लिए इनको ट्रीट बनती है। अब ट्रीट में क्या लेना चाहते हैं, if he is in Bangalore he can definitely come and meet me personally. If he is not in Bangalore then definitely he deserves a treat and you, you must mail me. तो this is very nice in fact you know idea which you have told. तो अब से जो भी मैं पोस्ट करूंगा यूट्यूब चैनल पे अपने मेंबर्स के लिए, uh, सजेशंस, सो दोस्तों उसका मैं आपको नोटिफिकेशन दूंगा Telegram Channel पर। जिन्होंने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है, एट, एट वेल्थ फर्स्ट ओरिजिनल, तो wealth first W A L T H F I R S T and thereafter original जब आप सर्च करेंगे तो आपको ओरिजिनल चैनल मिलेगा जिसमें आपको वेल्थ फर्स्ट के सारे फेक मेंबर से ज़्यादा मेंबर दिखाई पड़ेंगे। तो ऑफ कोर्स आपको पता चल जाएगा किसमें आपको ऐड होना है। बाकी दुनिया भर के चैनल हैं जिसमें चाहे उसमें ऐड हो सकते हैं। तो भाई विश्वजीत पॉल का क्वेश्चन है, gold member, excellent video, excellent video sir, please give a call of BTST every day to us. देखो भाई ये एक बहुत ही you know let me tell you Vishwajeet ji, I don't know आपकी एज क्या है, लेकिन uh, ये जो कॉन्सेप्ट आप सोचते हो ना BTST मुझे हर दिन दो, लॉन्ग टर्म स्टॉक मुझे हर दिन दो, अरे भाई लॉन्ग टर्म, टर्म स्टॉक्स को हर दिन थोड़ी नहीं दिया जा सकता है, BTST स्टॉक को हर दिन थोड़ी नहीं दिया जा सकता है, स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक को हर दिन थोड़ी नहीं दिया जा सकता है। भाई उसका कोई एक स्टॉक का पैरामीटर है ना, जब उसको बाय करना है, क्या हर स्टॉक को बाय करने का हर दिन इसी समय होता है क्या? एच यू एल आप हर दिन बाय कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते। आप हर दिन रिलायंस बाय कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते। तो हर एक स्टॉक को बाय करने का एक, एक स्पेसिफिक टाइम जोन होता है, स्पेसिफिक डिमांड जोन होता है। तो जब होता है दोस्तों अच्छे स्टॉक्स मैं आपको बताता रहता हूँ, तो you can, you can't expect B T S T call every day, but yes I give, I do give regularly and I give at least twice thrice a week. Option chain, uh, सब स्टॉक की होती है। ऑप्शन चेन नाम ही बोल रहा है, ऑफ-, ऑप्शन चेन उसकी होगी जो ऑप्शन, जिसके ऑप्शंस होंगे। ऑप्शंस किसके होते हैं? जो एफ एंड ओ में लिस्टेड होता है। तो भाई सभी स्टॉक्स एफ एंड ओ में लिस्टेड नहीं होते हैं, जो स्टॉक लिस्टेड होता है उसका ही ऑप्शन चेन होता है।
Sarika, your view on Bharti Airtel. भाई भारती एयरटेल मुझे somehow, uh, you know I do not like this stock because I don't consider very high P value stock to be held in portfolio. मेरे हिसाब से जिन स्टॉक्स की बहुत ज़्यादा पी वैल्यू है तो उनको Portfolio में रखने में कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि उनके रिटर्न्स आपको आने वाले समय में हो सकता है इन लॉन्ग टर्म एवरेज मिले। तो ऐसा मैं सोचता हूँ, मैं गलत भी हो सकता हूँ, इसीलिए मेरे Portfolio में एयरटेल नहीं है और ना ही मैं अभी रिसेंटली खरीदने वाला हूँ। I have JK paper at 110, should I hold, sell और बुक लॉस? भाई जेके पेपर को सही खरीदने का प्राइस 90 रुपीज़ एंड बिलो है। अदरवाइज जेके पेपर की क्वालिटी में, पेपर की क्वालिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, पेपर जेके पेपर के स्टॉक की क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। बहुत ही अच्छा क्वालिटी का स्टॉक है, बहुत ही अच्छा ब्रांड है, बहुत ही अच्छी रीच है, बहुत ही अच्छा बिजनेस है, लेकिन प्राइस थोड़ा सा सही नहीं है। अप्रॉक्सीमेटली आपने दो बीस परसेंट के आसपास महंगा खरीदा है स्टॉक। तो you can average if at all it comes at 80-85 range, है ना, उस पर आप एवरेज कर सकते हो, बस यही बता सकता हूँ। Waiting eagerly for more educational videos on currency trading. Currency trading जिनको जिनको चाहिए प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, क्योंकि मैंने जब पहला वीडियो बनाया था दोस्तों उसमें उसका ज़्यादा अच्छा रिस्पांस आया नहीं था। तो जब कोल्ड रिस्पांस आएगा तो फिर ऑफकोर्स मुझे लगेगा कि आप लोगों को शायद वो चीज़ चाहिए नहीं, तो इसलिए मैंने उसका वीडियो बनाना बंद कर दिया। तो जिस हिसाब से आप जिस वीडियो में you know likes और आपका you know कुछ पॉजिटिव कॉमेंट्स नज़र नहीं आएंगे मुझे, तो मुझे लगेगा कि आपको उसकी ज़रूरत है नहीं। तो अगर आपको चाहिए please let me know in the comment section. As वैसे let me tell you, currency trading से अच्छी कोई ट्रेडिंग नहीं है। मैंने इसका एक वीडियो बनाया है introductory, please do not miss that video. आप उस वीडियो को देखेंगे आपको पता चलेगा कि करेंसी ट्रेडिंग एक्चुअली में कितना ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट है। As online education is becoming culture nowadays, your view on Zee Learn. Zee Learn, Zee Learn की एक बार बैलेंस शीट देखना, रोंगटे खड़े हो जाएंगे आपके। Gold member, how to find oblique research that F I I D I is buying a stock for long term. अरे भाई ये कैसे पता कर सकते हो? अरे D I I F I I का मर्जी है, आज खरीदेंगे कल बेच देंगे, कौन रोक लेगा उनको? तो ये थोड़ा पता चलेगा कि वो, अ, कहीं स्टैम्प पेपर थोड़ा लिख के देते हैं कि हम लॉन्ग टर्म के लिए खरीद रहे हैं। ये नहीं, ये कहीं कोई नहीं बता पाएगा आपको। ऑन डेली और weekly basis research, I am not saying about, आपको नहीं पता चल पाएगा कि वो लॉन्ग टर्म के लिए खरीद रहे हैं कि शॉर्ट टर्म के लिए, कोई बता के नहीं खरीदता है। Please provide videos whenever bulk और block deal in blue chip stocks. Generally post कर देता हूँ मैं, जनरली अच्छे स्टॉक्स के बारे में जब भी कुछ इस तरह का होता है तो मैं पोस्ट कर देता हूँ। And I really like your gesture of first liking and then watching, this is really motivating for me. Manoj ji, thank you so much. Krunal Likhar, today Bajaj Finance at 1852, is it good for buying? थोड़ा सा वेट कर लो, मैंने आपको बताया था 1852, 1850 के आसपास आएगा। दूसरा एक मेरा टारगेट है 1650। मेरे हिसाब से दोस्तों 1650 will be its bottom, लेकिन 1850 is a great price to buy. अगर आप बाय करना चाहते हो तो थोड़ा सा बाय यहाँ कर सकते हो, बाकी अगर कुछ गिरता है यहाँ लिया जाएगा।
अभिषेक गौतम, सर पूरा मार्केट या तो गिरता है या कंसोलिडेट या फिर न्यूज़ बेस्ड चल रहा है, पर Relaxo, Affle, H D F C, M C, H D F C life गिरते ही नहीं है। ये बहुत ही सॉलिड फंडामेंटल्स पे बेस्ड स्टॉक है, they are not you know चूरन के, चूरन दानी के स्टॉक्स नहीं है। रिलैक्सो का बिजनेस you know twenty four into seven चलने वाला है। आपके पैर के नीचे चप्पल जो पड़ी हुई है, पहनी हुई है आपने, जनरली 80% लोग रिलैक्सो फ्लाइट, रिलैक्सो बहामाज, जनरली ये स्लीपर्स पहनते हैं। Affle is a growing business. India में इसकी मोनोपोली, इंडिया में क्या साउथ ईस्ट एशियन नेशंस में इसकी मोनोपोली है। H D F C M C का सबसे बड़ा ऑलमोस्ट वन फिफ्थ वन सिक्स के आसपास परसेंटेज है in terms of its mutual fund business. H D F C life, life insurance business का सबसे प्रॉफिटेबल स्टॉक है। तो ये वो स्टॉक है जो कि अपने में एक they are a league apart. तो ऑफ कोर्स जो लीग अपार्ट होंगे तो उनका परफॉर्मेंस भी अच्छा लगेगा, ऐसा मुझे लगता है। बाकी आपको क्या करना है, ये आपको, आपको रिसर्च करनी है, आपको सोचना है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, मैं गलत भी हो सकता हूँ, तो दैट आई ऑलवेज टेल, ये मेरा पर्सनल व्यू है, मैं अपने पर्सनल व्यू को रिजर्व रखता हूँ। Also do tell fresh level to invest in. मेरे हिसाब से मैं अभी तो फिलहाल इन सब में से किसी में बाय नहीं करूँगा, at least I will not buy them at this moment. Ronaldo, for intraday I took a buy trade for intraday, okay, and moves in the opposite direction, लेते ही उल्टा मूव करने लगा, okay, can I average on 2% dip? नहीं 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 नहीं, कभी भी इंट्राडे स्टॉक्स की एवरेजिंग नहीं की जाती है, स्पेशली अगर आपके ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहा है स्टॉक। फॉर एग्जांपल आपने स्टॉक लिया और वो आपके इस टारगेट के बजाय वो ऐसे से घूम गया, तो उसके लिए आपने एक स्टॉक निहित, स्टॉप लॉस निहित किया हुआ है, यहीं पर आप इसको कट कर दीजिए। बाइंग प्राइस पे आपने लिया हुआ है, मेरी तरफ से बाइंग प्राइस पे लेकर के इसको एग्जिट कर जाइए, बजाय कि आप ये करें। आपने यहाँ के लिए टारगेट है, यहाँ से आपने खरीदा, स्टॉक ने यहाँ मूव करना शुरू किया और ये थोड़ा सा नीचे गया, आपने फिर यहाँ बाय कर लिया, फिर वो ऊपर गया, फिर यहाँ से नीचे चलने लगा, आपने फिर यहाँ बाय कर लिया, और आप अपने जो लॉसेज हैं उसको माउंट करते चले जा रहे हो। आपको एवरेजिंग कब करनी होती है? जब आपके फेवर में जा रहे हो। फॉर एग्जांपल आपने यहाँ बाय किया, आपका ये टारगेट था, या आपने सोचा यहाँ पर टारगेट आ गया मैं यहाँ बुक नहीं करूँगा, आप मेरी तरफ से तो मैं हूँगा तो मैं बुक कर लूँगा, बाकी आपको लगता है अगर आपके फेवर में जा रहा है तो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो स्टॉक, वो ऊपर गया, ठीक है, तो आप फिर से यहाँ पर ऐड कर सकते हो, फिर नीचे गया, फिर ऊपर गया, तो उसके बाद क्या होगा कि जब वो नीचे आएगा तो this will become a stop loss for you, जहां पर आप इसे एग्जिट कर सकते हो। ऐसा आज के स्टॉक में हुआ है, if I am not wrong, ऐसा आज एशियन पेंट में हुआ है। एशियन पेंट बताया था ना मैंने आज मॉर्निंग में, कौन सा बताया था, प्लीज़ चेक कर लेना। I think Asian Paint was the one जिसमें कि you know अप मूव ही था। तो इस तरह से करते हैं averaging. I hope you been able to understand. Okay Neha Lokhande, कुछ और बढ़ाया तो नहीं है? Do you think it's a good strategy? नहीं नहीं नहीं, it's not a good strategy. I have been back testing this on Bajaj Finance. देखो ये स्ट्रैटेजी आप तभी लगाओ, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी, जब बिल्कुल प्योर क्वालिटी का स्टॉक और आप इसको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए रख रहे हो। इंट्राडे में ये चीज़ नहीं करनी होती है Ronaldo ji.
Ronald, sorry, Neha Lokhande, hello sir, your videos have always been genuine and simple, which is your USP. Thank you so much Neha ji. Could you please guide us on Info Edge? Info Edge ज़बरदस्त स्टॉक है, लेकिन गिरने तो दो उसको, अभी तो गिरावट आई नहीं है इसमें। Let it fall, let it fall, and it, let me tell you, it will fall, and at least I will not buy it before 1850. At least I will not buy it. So if I am not buying it, so you have to think what you have to do. And thank you so much for your lovely wishes. Please stay safe and healthy. You too. Tatpar Rastogi, accumulating Bajaj Finance and Bajaj Finserv after statement of Sanjeev Bajaj still worth? देखो भाई, बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व धांसू स्टॉक है, लेकिन अभी जब बिल्कुल बुरी तरह से गिर रहे हैं, कम से कम कहीं पर स्ट्रेंथ तो आने दो, रुकने तो दो। 1850 का जो मेरा लेवल था वो उसने आज इसको जाकर के टच किया, हग किया। तो जब हग किया है तो एक बार थोड़ा हग करके अच्छे से हग तो कर लेने दो, एक बार ऊपर थोड़ा निकले तो वो नीचे जाए जा रहा है भाई, किसी दिन स्टैगनेट करे या फिर किसी दिन अप मूव करे तो कुछ तो दिखाए स्ट्रेंथ, अभी स्ट्रेंथ ही नहीं दिखा रहा है। Entry price for Pidilite, Pidilite को भाई मैं 1250 के नीचे लूँगा, ऐसा मेरा मानना है। 1250 के नीचे आया तो समझ लेना वेल्थ फर्स्ट ने थोड़ा मोड़ा ले लिया होगा। Is it a good time to add stocks like, इसका क्वेश्चन आंसर मैंने दे दिया है। I have bought HUL 2009.5, is it correct? HUL is a good stock, let me tell you, it's it's my core portfolio stock. और जहाँ कहीं भी ये you know 1900 के नीचे जाएगा I will again buy it. मैं 1900 एंड बिलो का वेट कर रहा हूँ। BTST trading timing 2 to 3:30 exactly. BTST का मैंने आपको बताया है कि BTST को कभी भी जो लोग बोलते हैं ना 3.25 पे खरीद लो, 3.25 पे खरीद लो, 3.29 पे खरीद लो, ऐसी गलती कभी मत करना। मेरे वीडियो जो मैंने BTST का डाला है उसको प्लीज़ देखो, समझो मैंने उसमें क्या बताया है, please understand what I have told. Ashutosh Poddar, RBI on last press conference gave a hint of recession. कोई डाउट ही नहीं है, मैंने इसको जनवरी में आपको बोला था। आर, आर, मतलब I fully respect RBI governor, he is senior, he is aged, he is experienced, so of course my full respect to him, but ये चीज़ मैंने जनवरी में बोली थी। So your advice on long term investors, भाई लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को तो इस प्रकार की क्राइसिस को, को ढूंढ ढूंढ के निकालना चाहिए कि कब आए क्राइसिस और कब मैं अपने पैसे को पंप करूं। लेकिन फोकस किस पे करना है? सही टाइमिंग पे। भाई क्राइसिस आ गई है, समय आ गया है, लेकिन उस समय भी किस समय Invest करना है, प्लीज़ एक बहुत ही अच्छा आज मैंने सेंटेंस सुना, please do not waste this crisis. So वही मैं आपको बताना चाहता हूँ, please do not waste this crisis and invest for long term. And let me tell you, in decade you will become multi bagger, you will get multi bagger returns. HCL को आपको होल्ड, भाई देखो किसी स्टॉक को आपने बाय किया है तो उसको होल्ड करना पड़ेगा फॉर it to जर्मिनेट। अब आपने उसको आज लिया, वो इंट्राडे का ट्रेड तो था नहीं भाई, आप इंट्राडे का ट्रेड अगर आप सुबह लोगे शाम को होना शुरू हो गया, तो अब अगर आपने कोई स्टॉक होल्ड लिया है तो उसको होल्ड करना पड़ेगा for getting it suitable move.
Financial sector will go down more, so take a pause here. You can थोड़ा सा रुक सकते हो। Suraj Jaiswal, suppose if I buy CE और पीई, बाय कर रहे हो, कॉल ऑप्शन को बाय कर रहे हो, ओके, तो आपका रिस्क क्या है? आपका रिस्क सिर्फ प्रीमियम है, आपको बाकी ऊपर नीचे कोई टेंशन नहीं है। Suppose I buy CE or P at particular price and then later premium rises by 5%. Can I exit and book profit? Of course, you can exit any time. You can exit after 5 minutes also अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है। Can we track? अरे भाई आपने बाय ही नहीं, अगर आपने सेल भी किया है तो भी आप कभी भी एग्जिट कर सकते हो। बात समझ में आ रही है? You can exit any time in any contract, है ना, बिल्कुल नहीं समझ लो। Can we track previous Thursday C and P price chart movement for straddles? देखो पुराना डाटा आपको सिर्फ I think Zerodha के स्ट्रीक्स में या फिर है ना Zerodha के स्ट्रीक्स में ही मिलता है, if I am not wrong, streaks में ही मिलता है आपको, है ना, पुराने चार्ट्स, पुराने डेटा, तो उसको जाकर के आप एक्सप्लोर कर सकते हो। Although I don't use it much, लेकिन Zerodha का, यस, Zerodha का ऐप मैं यूज़ करता हूँ, स्ट्रीक्स मैं यूज़ नहीं करता भाई। जो मैं यूज़ करता हूँ वही आपको बताता हूँ, और Zerodha मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ, इसीलिए आप लोगों से रिकमेंड करता हूँ। अगर आपको stock, you know, stock market में one of the best platform चाहिए वो Zerodha ही है। आपको उसका खोलना है account, link is in the description. It's a great platform, I personally use it specially for long term investors. एक भी पैसा नहीं लेता, एक भी पैसा नहीं लेता आपका for long term investment. So please if you want to open the account, link is there down below in the comment section. Can we track previous Thursday C and P? मैं बता दिया आपको, ये तो भाई Zerodha के स्ट्रीक्स पे ही मिल पाएगा, आप थोड़ा देख लेना, चेक कर लेना। Milan, I have watched your previous videos and bought Astral at 813 and your suggested level was 780 and 785. बिल्कुल सही पकड़े हो, बिल्कुल सही पकड़े हो Milan ji. Should I continue holding? What is advice? अरे Astral is a great stock, Astral is a great stock. Uh, इसी तरह की क्राइसिस में तो आपको अच्छे अच्छे स्टॉक खरीदने होते हैं। तो अगर गिरता है साढ़े सात सौ, सात सौ बीस आ जाता है तो और बल्ले बल्ले will buy more, at least I will buy more, seven, seven twenty पे आ जाए तो। S I P in Axis Blue Chip is a great great you know mutual fund, क्योंकि इसमें अच्छा खासा एक्सपेंस रेशियो कम है और जहाँ एक्सपेंस रेशियो कम है वही म्यूचुअल फंड बेस्ट है। And I am surprise that you are just 23, congratulations. Next question है यश पटेल का, energy with which you make every video is commendable, thank you so much. In fact this all energy comes from you all. आप लोग जब पॉजिटिव रिस्पॉन्ड करते हैं तो मुझे और एनर्जेटिक फील होता है and I get more aggressive and more you know more passionate. So the more likes you give, the more you know love you give, I become more energetic, more passionate. Madan Sikchi, sir, I bought Gland Pharma 100 shares and HCL Technology 80 shares. Your views on both? They are, मैं let me tell you, Gland Pharma is a very very good stock, but at the same time it's a pharma stock, है ना। फंडामेंटली देखेंगे, बैलेंस शीट देखेंगे, ग्लेनमार्क फार्मा की आप बैलेंस शीट को उठा के देखना, ज़बरदस्त है, तो इसका परफॉर्मेंस भी बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन फार्मा स्टॉक है इसलिए पिटता रहता है, तो थोड़ा सा केयरफुल रहने की जरूरत है। HCL Technologies is one of the best stock, मैंने आपका इसका एक वीडियो भी कवर किया था, लॉन्ग टर्म के लिए लोगे तो और भी बढ़िया है।
ओ हो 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 हुविष्क सुरवाडे, आई हैव लॉस इन इतने सारे। अब इतने सारे आप लोग हैं तो फिर यू नो इस सुंदर सुंदर नामों में मत आया करो। Balance advantage, India large cap, वो ये तो ठीक है। अ, सुंदर सुंदर नाम कौन से थे? Advantage fund series triple X growth. अब ये ट्रिपल एक्स जो चीज़ें हैं ना, ये ग्रोथ पता नहीं किस चीज़ की करेंगी, but I somehow do not like very fancy names like triple X, है ना। तो कृपया करके if you are investor of a long term horizon, please restrict your, uh, holdings in mutual funds. Restrict means अपने पॉलिसीज़ को कम करें, क्योंकि इतनी ज़्यादा पॉलिसीज़ को आप देंगे तो आप उतने ही ज़्यादा आप एएमसी के चार्जेस देंगे, उतने ही ज़्यादा पॉलिसीज़ में आप उनको यू नो हर एक खर्चे को वहन करेंगे। तो कृपया करके अपने पोर्टफोलियो में जितने आपके Mutual Funds हैं उनको रिस्ट्रिक्ट करें। और मैंने इसका एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, म्यूचुअल फंड सही है <laughs> सही है कि नहीं वो आपको देखना है उस वीडियो में जा करके। मेरे हिसाब से आपको इतने सारे फंड्स लेने का कोई पॉइंट बनता नहीं। It's a marketing gimmick, it's a marketing gimmick to keep one fund for each goal. Let me tell you, this is my personal opinion, I may be wrong, but, uh, आपको खुद सोचना है। Next question is, uh, when government has infused a huge amount of liquidity, 20 lakh crores, in spite of that market is not showing any positive move. देखिए 20 लाख करोड़ जिस दिन अनाउंस हुआ था उस दिन, उस दिन और उसके अगले दिन मार्केट में जंप था, there is no doubt about it. But सबसे बड़ा जो क्वेश्चन लोगों के दिमाग में आता है कि 20 लाख करोड़ आएगा कहाँ से। The biggest question which comes and arises in the mind that from where will 20 lakh crore come, क्योंकि 20 लाख करोड़ के लिए आपके पास जो डायरेक्ट टैक्स है, भाई अगर अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगा, लोगों की नौकरियाँ हट रही हैं, तो लोग का टैक्स ब्रैकेट भी तो कम हो रहा है। भाई people are not giving direct tax, अगर टैक्स नहीं आएगा तो from where the revenue will be generated, from where the fiscal deficit will come down, in fact it will increase. तो overall the problems of economy are going to get increased. तो ऐसे में 20 लाख करोड़ का टारगेट का funding is going to be difficult according to me. भाई मैं इतना बड़ा तो you know I am not into, into macro management of economy of India, लेकिन मुझे ऐसा as a you know as a very small fry मुझे लगता है 20 lakh crore is a big amount, uh, to be managed you know fruitfully and again to be employed fruitfully. तो मार्केट को थोड़ा पसंद कम है, इसलिए market has been falling since then. और उसके बाद आप देख ही रहे हैं भाई, ये एक मिरर होता है, जो भी आप पॉलिसीज़ ला रहे हैं मार्केट उसको अगले दिन आपको दिखा देती है कैसा, कैसा है आपका पॉलिसी, कैसा है उसका मूव। तो अगले दिन तो जंप हुआ, लेकिन उसके बाद subsequently it is dropping, you can understand. तो prima facie it is good, but उसके बाद जब उसका रिसर्च किया गया, पाया गया कि भाई, it either it is not being utilise the way market thought, और it is not being fruitfully, you know the, the, the spin offs are not fruitfully being gained according to me.
तो ये था क्वेश्चन यार। तो दोस्तों मेरा बस ये रिक्वेस्ट है स्पेशली होविश के सुरवाडे जी से कि कृपया करके इतने सारे फंड्स मत रखें, क्योंकि काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स हैं जो कि बहुत सारे फंड्स लेकर के रखते हैं। Please do not keep so many funds, keep limited, keep good. Specially उसमें एक्सपेंस रेशियो को चेक करिए कि उसका एक्सपेंस रेशियो कितना है। एक्सपेंस रेशियो के अलावा उसके क्या क्या Stocks में उसने Invest कर रखा है उस कंपनी ने। और इतने सारे अगर आप म्यूचुअल फंड लोगे, हर एक म्यूचुअल फंड में के पास अप्रॉक्सीमेटली 50 टू 70 Stocks होते हैं। अगर आप 50 Stocks भी ले लोगे तो आपने ऑलरेडी 500 Stocks में Invest कर लिया है। तो 500 Stocks में Invest करने के बाद आपका डाइवर्सिफिकेशन समझ रहे हैं कहाँ पे जा रहा है, it is highly over diversified. तो कृपया करके be careful Hovish ji, please understand what I am trying to say and please act accordingly. तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो स्मैश करें लाइक बटन, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। Bye bye for now.